वेलकम क्लास फिफ्थ सकीना पब्लिक स्कूल क्लास फिफ्थ इस्वेंट हम लोग अपना दस्वां टैन्थ चैप्टर पढ़ रहे हैं चेंजिज इन आवर इन्वार्नेमेंट आज इससे पहले हमने कई मसलों में बात की थी हमारा जो आखरी मसला था वो था ग्रीन हाउस इफेक्ट और ग्रीन हाउस इफेक्ट से होने वाले जो जो तकलीफे थी जैसे ग्लोबल वार्मिंग हमने बताया था आपको कि अगर हम लोग अपने जो रोजाना के हमारे डेली रूटीन्स हैं उसमें हम बदलाव नहीं लाए तो हमारी अर्थ का सर्फेस टेंपरेचर इस ग्रीन हाउस इफेक्ट की वज़े से आइस्ता इस्ता बड़ता जाएगा और ग्लोबल वार्मिंग जो कि पूरी दुनिया के लिए बहुत बड़ा खत्रा है उससे दोचार होना पड़ेगा क्यूंकि इस ग्लोबल वार्मिंग में जो टेंपरेचर है वो नॉर्मल से उपर जा रहा है बढ़ रहा है एक से दो डिग्री फारन हाइट टेंपरेचर और पिछली सौ सालों में बढ़ चुका है अगर इसी तरह से चलता रहा तो फिर ये टेंपरेचर बढ़ता जाएगा और बहुत बड़ा खत्रा हमारे चारों तरफ मंदलाता रहेगा ये खत्रा जो हमारे उपर मंदला रहा है ये